हेलो दोस्तों, चलिए हम लोग इस वीडियो में मौर्य काल से रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन रिपीट किए हैं वो हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं और यह SSC और railway के लिए और अदर exam के लिए भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। सो चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवयान प्रियदर्शी भी था? तो वो अशोक थे जिसका नाम देव देवान प्रियदर्शी भी था। निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? तो इस ऑप्शन में सबसे प्राचीनतम जो राजवंश है वो मौर्य है। कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित में किस धर्म को अंगीकार कर लिया? तो बौद्ध धर्म को वो अपना लिए थे। और देखिए, कलिंग विजय के पश्चात सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म को अपना लिए। अशोक तेरहवा अभिलेख के अनुसार उसने अपने राज्याभिषेक के आठ वर्ष बाद कलिंग युद्ध लड़ा। कलिंग विजय उसकी आखिरी विजय थी। यह कलिंग की जो लड़ाई हुई थी वो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुई थी। ये भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो आपको याद रखना होगा कि कलिंग के युद्ध कब लड़ा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चाणक्य का अन्य नाम क्या है? तो चाणक्य का जो अन्य नाम है वो विष्णुगुप्त भी उन्हें कहा जाता है, विष्णुगुप्त, और उन्हें कौटिल्य भी कहा जाता है। तो आप दो नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह कौन सा शासक था जिस जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी? तो वो अशोक था। निम्नलिखित में सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिससे वो जिससे उसको प्रभावित किया था? तो कारुवाकी थी जिससे वो प्रभावित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता के लिए किस प्राकृतिक का प्रयोग किया? तो मगधी का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा? तो अशोक को तक तक्षशिला में भेजा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में किसने मुख्य रूप से मदद की? तो वो चाणक्य है जो कि शासन विस्तार में मुख्य रूप से मदद की थी। सांची किस कला और मूर्ति कला की निरूपण करता है? तो वो बौद्ध की, बौद्ध धर्म के। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत के वो प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया, तो वो चंद्रगुप्त मौर्य थे जो कि अपने अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी और यह भारत के प्रथम हिंदू सम्राट थे चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? तो वो पण था, पण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन मौर्य वंश का शासक नहीं है? तो अजातशत्रु, जो कि मौर्य वंश के शासक नहीं था। अजातशत्रु मगध के प्रतापी सम्राट और बिंबिसार का पुत्र था, किसका? जो कि अपने पिता को मारकर राज्य प्राप्त किया। अजातशत्रु था जो कि बिंबिसार का पुत्र था और वह अपने पिता को मारकर राज्य की प्राप्ति की थी। उसने अंग, लिच्छवी, वज्जी और कौशल तथा काशी जनपदों को अपने राज्य में मिलाकर एक विस्तृत साम्राज्य की स्थापना की थी। निम्नलिखित में अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? तो कुणाल था। मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र किस शासक ने पहली बार जीते? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने। निम्नलिखित में किस शहर में अशोक के शिलालेख नहीं है? तो वो पाटलिपुत्र में अशोक का शिलालेख नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्थशास्त्र का लेखक समकालीन था, तो वो चंद्रगुप्त और अर्थशास्त्र कौटिल्य द्वारा लिखा, चाणक्य द्वारा, इन्हें कौटिल्य भी कहा जाता है, चाणक्य द्वारा लिखा गया था और ये चंद्रगुप्त के महामंत्री भी थे, महामंत्री भी थे चाणक्य।
मौर्य काल में शिक्षा का जो सबसे अधिक प्रसिद्ध केंद्र था तो वो तक्षशिला था, जो कि अब पाकिस्तान में है प्रेजेंट डे में। मेगास्थनीज के पुस्तक का नाम था इंडिका। ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछे जा चुके हैं SSC में। जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य के विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वो है विशाखा विशाखा दत्त। वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है वो है इंडिका। इंडिका में ये सब लिखा गया है। सो पाटलिपुत्रा का जो प्रशासन का जो वर्णन है वो आपको इंडिका में मिल जाएगी। और इंडिका है जो कि मैगस्थनीज द्वारा लिखा गया है मौर्य समकालीन में, जो कि पाटलिपुत्र प्रशासन के बारे में बताती है। अशोक के शिलालेखों में जो प्रयुक्त भाषा है वो मुख्यतः रूप से पाली है। कौन सी भाषा है? पाली भाषा है। निम्नलिखित में किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की? तो वो चंद्रगुप्त मौर्य हैं, जो कि दक्कन की विजय प्राप्त की हैं। प्रथम शासक प्रथम मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्कन की विजय की। सात यूनानी लेखक जस्टिन ने लिखा कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनी छह लाख सेनाओं को लेकर समस्त भारत को रौंद दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि मैगस्थनीज ने भारतीय समाज को कितने श्रेणियों में विभाजित किया? तो मैगस्थनीज था वो सात श्रेणियों में विभाजित किया। चलिए देख लेते हैं कौन कौन सी श्रेणी है। तो दार्शनिक, किसान, अहीर, कारीगर या शिल्पी, सैनिक, निरीक्षक, सभासद तथा अन्य शासक वर्ग। ये सात श्रेणियों में भारतीय समाज को विभाजित किया। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया? तो वो राजनीतिक नीतियों के बारे में बताता है। निम्नलिखित में कौन सा क्षेत्र अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था? तो वो श्रीलंका था।
अफगानिस्तान, बिहार, कलिंग ये सभी अशोक के प्रत्यक्ष अधिकार के अंतर्गत आते थे। लेकिन श्रीलंका में उसने केवल धर्म की प्रचार हेतु प्रचारकों को भेजा था। यह उसके साम्राज्य में शामिल नहीं था। सो श्रीलंका उसके समाज में, साम्राज्य में शामिल नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया? तो वो है चंद्रगुप्त मौर्य ने सर्वप्रथम राजधानी बनाया। देख लेते हैं। देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने गुरु विष्णुगुप्त और या चाणक्य दोनों एक ही नाम है की सहायता से नंद वंश के अंतिम शासक, तो नंद वंश के अंतिम शासक कौन था? घनानंद था। इससे हराकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना किया और पाटलिपुत्र को अपने राजधानी बनाया। पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का जो महल मुख्यतः बना था वो लकड़ी से बना हुआ था। यह बात मैगस्थनीज के विवरण से पता चलता है कि चंद्रगुप्त के जो महल लकड़ी से बना हुआ था, जिसके चारों ओर खाई थी। यह वर्तमान में पटना के निकट कोहमरार के खुदाई में लकड़ी के स्तंभों और लकड़ियों की चार दीवारियों को प्रमाण मिले हैं। बराबर गया जिला की गुफाओं का उपयोग किसके आश्रय गृह के रूप में किया गया? तो आजीविकाओं ने। किस अभिलेख से यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिमी भारत में फैला हुआ था? तो रुद्रदमन का का जूनागढ़ अभिलेख से पता चलता है। प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। उत्तरांचल जो कि उत्तराखंड में, अभी उत्तराखंड है, में अशोक का एक शिलालेख स्थित है। कालसी में स्थित है एक शिलालेख। कालसी है जो कि उत्तराखंड के देहरादून जिले में है और यह उत्तर भारत में केवल कालसी में ही सम्राट अशोक के शिलालेख हैं।
सांची का स्तूप किसने बनवाया था? तो अशोक ने बनवाया था। अशोक के शिलालेख को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? तो वो जेम्स प्री जेम्स प्रिंसेप था। और ये कब जेम्स प्रिंसेप ने अठारह ईस्वी में प्रथम बार इसे पढ़ा था। कलिंग युद्ध कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षत्रिय का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में मिलता है? तो शिलालेख तेरह। प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगस्थनीज भारत के किसके दरबार में आए थे? तो वो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे। निम्नलिखित में कौन सा राजा प्राय जनता के संपर्क में रहता था? तो वो अशोक था। अशोक ने दो सौ इकसठ में इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग को जीतने के बाद क्या किया? तो भारी रक्तपात देखकर युद्ध के जो नीति था वह सदा के लिए त्याग दिया और बौद्ध धर्म को अपना लिया। निम्नलिखित में से किस राजा देश राज्य देश में अशोक के व्यक्तिगत नाम अशोक का उल्लेख मिलता है? तो मास्की में। यह अभिलेख है जो कि आंध्र प्रदेश के राज्य के रा, रायचूर ज़िले में स्थित है। अशोक ने अपने राज्याभिषेक के चौथे वर्ष में निग्रोध के प्रभाव से प्रभावित होकर किससे बौद्ध धर्म की दीक्षा ली? तो उपगुप्त थे। उपगुप्त थे जो कि एक प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षु थे। इन्हें अलक्षणक बुद्ध भी कहा जाता है। श्रीनगर की स्थापना किस मौर्य शासक ने की थी? तो वो अश, अश, अशोक ने की थी। अशोक ने श्रीलंका में बौद्ध धर्म का प्रचार हेतु किसे भेजा? तो महेंद्र और संघमित्रा दोनों को ही भेजा था।
और महेंद्र और संग संघमित्रा थे जो कि अशोक के ही संघमित्रा बेटी थी और ये बेटे थे। किसके शासन काल में डिमेक डिमेकस है जो कि भारत आया था तो वो बिंदुसार के शासन में। चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।